भारुप के शौन्देहर बाती के गता भूल उप्रोमन कोरी G20 शाफुल विश्वमन्चे बारे प्रोथम शारीतेई देश नेत्रित्त मेरेचे तामाम दुनिया सबका साथ सबका विकास एकुन ग्लोबाल मुंट्रो लोक्षवाई घुशोना नरिंद्र मोदिर भारत के पति शक करने का एक्स्वभाव कई लोगों का बना हुआ है और जो आजादी मिली तब से चल रहा है इस बार भी यही था कोई डिक्लेरेशन नहीं होगा असंभव है लेकिन ये भारत की ताकत है तो बहभी हुआ और बीश्वा सर्वसम्हती से एक साज्याग गोशना पत्र लेकर के आगे का रूर मेप लेकर के हाँसे प्रारम्भ हुआ है अंतरजातिक स्तारे अनेग बाधा चिलो शेई बाधा दूर कुरेशन प्राक्तोन प्रधार मुंट्रे मन्माहन सिंग मुन्मान सिंग कौम काथा बोलतें काज बिशी कोडतें शंक्षदे बोलें अधीर चोधुरे जाएगी पार्टिया बनेगी बिगडेगी लेकिन ये देश रहना चाहिए पाइसर के युद्ध में हमारे देश के जमानों में कंके सामर्थ के लिए को पूरी तरह राष्ट्रेश में जोग देजे की प्रेणा इसी सदन्व से दी थी लाजबारु शास्त्री का और यहीं प लाल बादूर सात्री जिनर की थी बंगलादेश की मुक्ति का अंदोरन और उसका समर्थन भी इसी सदन्ने इंद्रा गांधी के नेत्रत में किया था तो इसी सदन्न में हमारे पूर्व प्रधान मतरी चांद सिंग जी ने ग्रामिर मंत्राले का गठन किया था कोठीन परिस्थितीर मोद्धे देशेर आर्थिक परिस्थिती शमलेचेन जहरलाल नहरू शरकार ओई शमाय देशेर माथा पीचो आये चीलो दूर्शो पाइंटाल लिष्टा का लोग शबाय बोलेन अधीर चो धोरे जब पंडित जहोलाल नहरू ने हिंदुस्तान की ये प्राइम इंश्रशिप को सम्हाला ये देश को आगवाई करने के लिए त्यार हुई तब हिंदुस्तान के हलात क्या थी जानते हैं सर हमारे आयू थी महज बत्तिरीश साल हमारा सक्सा था थी महज बारा फिसद सर पार कापी टक हमारा रोजगार क्या था जानते हैं सर से दो सो पैटालिस रुपिया उसी कठीन हालात में जहोलाल नहिरू साब को ये सरकार को समालने पड़ी और उस समय की हमारा आर्थिक हाल को भी आप देखिए कि रोजाना हमारी देश की हर बेक्तिकों रोजगारती स से दो सब पैटालिस रुपिया उनिश्य चुवात्त शाले पोख्राने परोमानु बोमार परिक्खा कोरिये चलेन इंदिरा गांधी शार्कार मोने कोरिये दिलेन अधिर चोधरियो 1974 में इंदिरा जी पोख्रान में आटोमीक एक्स्पोशन किये थे तर उस समय से बीदाशों की ताकतों ने हमें कमजोर करने के लिए हर समबाप प्रयाश की लेकिन अटाल जी रुके नहीं नारसी मराज की जमाने में भी ये निउक्लर एक्स्पोशन करने के लिए सोचा गए थे लेकिन इसको साकार किया ओटल भेरी बाच पाई जी ने और उसके साथ सत एभी संदेज दिया देश सारे दुनिया को कि नो फास्ट यूज पॉलिसियम अपना रहे है